snapchat ka link kaise copy kare, snapchat id ka link kaise copy kare. हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि अगर दोस्तों आप भी इस्तेमाल करते हैं snapchat का और आप अपने snapchat ka link copy करना चाहते हैं लेकिन आपको पता नहीं है snapchat ka link kaise copy किया जाता है, इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर आप सभी को मैं इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। snapchat ka link copy करना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूँ snapchat ka link kaise copy कीजिएगा। तो snapchat ka link copy करने के लिए सबसे पहले snapchat को ओपन कीजिए। दोस्तों काफ़ी लोग snapchat ka link इसलिए कॉपी करते हैं ताकि उसे अपने फ्रेंड के पास अपना आईडी और लिंक को शेयर करना होता है, जिससे उसके प्रोफाइल में विजिट कर जाए। तो हम यहाँ पर कॉपी करने वाले हैं। तो कॉपी करने के लिए हमें यहाँ पे कहाँ पे आना होगा, ऊपर में एक और ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे लोगो देख सकते हैं। यहाँ पर आपको इस लोगो पे क्लिक करना है। लोगो पे क्लिक करने के बाद जो है आपके यहाँ पे आपका आईडी खुलकर आ जाएगा, आप जैसे कि देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको जो है अपने यहाँ पर आईडी का लिंक कॉपी करने के लिए आपको जो है ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे शेयर का, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको यहाँ पे क्या करना है, शेयर वाले बटन पे क्लिक करना है और नीचे से जो है आपको काफ़ी सारा ऑप्शन दिखेगा। अब यहाँ पर आप चाहे तो लिंक को कॉपी कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो डायरेक्ट इसे सेंड भी कर सकते हैं। सेंड करने का ऑप्शन दिया होता है जैसे कि WhatsApp, Instagram, message, Messenger, Facebook, Telegram और यहाँ पर और भी काफ़ी सारा ऑप्शन दिया है। मोर पे क्लिक करके आप इस लिंक को और भी जगह यहाँ पे शेयर कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर ड्राइव है, यहाँ पे व्हाट्सएप है, शेयर मी है, इसी प्रकार से क्रोम है, फेसबुक है और भी काफ़ी सारा ईमेल भी दिया हुआ है। ठीक है, तो अब यहाँ पर लिंक को कॉपी करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। कॉपी का यहाँ पे बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों आपका जो snapchat ka link है वो कॉपी हो चुका है। अब इसको शेयर करना है। शेयर करने के लिए आप अपने व्हाट्सएप को खोल लीजिए या फिर जहाँ भेजना चाहते हैं वहाँ पर आ जाइए। इसके बाद आपको किसी के चैट में आना है जिसे आप सेंड करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको सेंड कर देना है इस प्रकार से। यहाँ पे सेंड कीजिएगा, जैसे ही ये इस लिंक पे क्लिक करेगा तो आपका प्रोफाइल पे ये विजिट कर जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर जो है अपने snapchat ka link copy कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।